नमस्कार मैं बल जी धाका पिनेकल कौजी सेंटर से आप सभी का स्वागत करता हूं और आज हम करते हैं जैसा कि आप जानते हैं प्रजेक्ट 400 जो कॉश्चन होते हैं, वराइटिक कॉश्चन होते हैं, अगर आप प्रजेक्ट 400 कॉश्चन करते हैं पूरे मैथ के, तो इसका मतलब यह है कि पूरा मैथ है, आपके कमांड में बहुत असानी से आ सकता है, और SSE CZ लें बहुत अच्छे, आप मास ला सकते हैं इसका पूरा बेनिफिट लेने के लिए, प्रजेक्ट 400 सिरीज और बाकी हमारे जो प्रोग्राम हैं, उनका पूरा बेनिफिट लेने के लिए, आप हमारा ओनलाइन कोश्चिंग बैस या हार्ट डाय कोर्स से वो जोईन कर सकते हैं, जिससे कि आपको एक्जाम SSE CZ का क्रैक करने में ज्यादा असानी मिले, अब हम चलते हैं कोश्चन नमबर 11 पर, पार्ट 3 में कोश्चन नमबर फरस्ट है 11, कोश्चन है, एन नमबर फ्रेंड्स डिसाइडि टू गो टू, गो ऑन पिकनिक एंड प्लेन टू स्पेंड 108 ओन टेबल, कुछ मितर थे, वो योजना बना और उसमें से तीन लोग नहीं आते, as a consequence, each one of the remaining had to contribute three rupees extra, हुआ ये, इसे वो तीन नहीं आये, उनमें से three of them नहीं आये, तो बाकियों को ज़्यादा पैसा spend करना पड़ा, contribute करना पड़ा, तीन रुपे एक्स्ट्रा, नमबर फ्रेंड्स डिसाइड पिकनिक वाज, कितने हम लोग है, देखते हैं, पहले आप इस वीडियो को पोज कीजिए, इस question को solve करने की कोशिश कीजिए, देखते हैं, आप किस तरह से solve करते हैं, जब आप इस तरह question देखे हैं, तो आपको factor बनाने होते है, 108 जिसमें difference 3 है, कई बार आएगा आपको तीन, पांस, पांस का, difference है, क्योंकि 3 रुपए extra वो spend कर रहे हैं, इसका मतलब, इसका मतलब कि मैं अगर इनके ऐसे factor बनाओ, जिसमें difference 3 हो, means x into y is equal to 108, लेकिन difference उसके बीच में 3 आना था ये, तो क्या हो सकता है, 12 into 9, 12 into 9, अगर हम गुना करेंगे इसका तो 108 आएगे, इसका मतलब यह हुआ, कि पह 8 रुपए expend करेंगे, 108 spend करेंगे, लेकिन हुआ क्या कि 3 बंदे absent हो गए, इसका मतलब 9 रहे, और 3 रुपए ज़ादा एकर ठेकर पने बड़े, इसका मतलब 12 का मतलब, तो क्या हुआ, 9 into 12, 108 रुपीज, पैसे तूथ नहीं हुए, तो 3 का difference होने के वजए से, हमने 3 का factor में difference लिया, इस वज़े से answer है, immediately आप निकाल सकते हैं, इस तरह question में है, कि number of them who attended the picnic, 9 रोगों ने picnic attend की थी इसमें, तो ऐसे question आप सोर किजिए, इस तरह पूरूप में, आपको कोई x, y, z या n, s, 3, ऐसे करने के आप सुकता नहीं है, यह पहले x है, फिर y है, x minus 3, y plus 3, इनका ज x, y करेंगे, फिर आपका निकल जाएगा question, लेकिन बहुत जादा time लेग जाएगा, तो बैटर यही कि आपका mental attitude इस दिशा में हो, कि आपको answer निकालना है, नहीं कि यह prove करना है, कि महत कितना जादा आ रहे है, next question देखने कोशिश करते हैं, the divisor is 25 times the quotient, and 5 times the remainder, if quotient is 16, dividend कितना हो, भाजक भागफल का 25 गुना है, और 16 पल का 5 गुना है, यदि उसका भागफल 16 है, तो भज्या कितना हो, तो आप एक तो देखिए, यहाँ पर होता dividend है, इसको आप भाज्या लिख सकते हैं, और यहाँ पर होगा कोशिंट, आप हिंदी में इसको भागफल लिख सकते हैं, यह भागफल होता है, और यह होता है, भाजक, दिवाइजर, यह दिवीजर जो भी बोलना चाहिए, दिवीजर, और नीचे आप रिमेंडर, सेसफर लाव़ इसको बोल सकते हैं, यह जानना पहले तो यह जरूरी होता है, जवाब यह पता होगा कि यह दिवाइजर होता यह डिवीजर होता है, यह दिवीजर होता है, यह remainder होता है हम चोटी क्लास में पढ़ते थे लेकिन होता क्या है कि 8-10 साल का जब gap हो जाता है तो हम भूल जाते हैं चोटी-चोटी बाते मी तो इस question के माध्यम से क्योंकि इस तरह की variety है और यह important है लेकिन यह असान variety तब होगी मतलब इसकी रुष्किल बुना करेंगे यह जोड़ देंगे तो यह आ जाएगा अब इस पर देखें क्या है कि divisor is यह divisor है 25 times the quotient इसका 25 times है and 5 times the remainder और remainder का फांस बुना है if the quotient is 16 अब देखते हैं quotient कितना है 16 मतलब यह 16 है तो dividend कितना होगा divisor is 25 times the quotient इसका 25 गुना के जिए 25 into 16 400 and 5 times the remainder यह divisor है जो 5 गुना है remainder का remainder इसका अज़र 80 हुआ कि हुआ कि हुआ 80 into 5 400 अब हमें यह पता देखें लिगा है यह पता देखें लिगा है अब असानी से 16 into 6400 प्रस 80 6480 तो इसका मतलब जो यह dividend है वो 6480 होगा हमने क्या किया इस question में कि divisor is 25 times the quotient quotient दिया हुआ है यहां पे 16 यह दिया हुआ एक चीज़ दिया हुआ है 16 यह 16 इसका 25 गुना इसका हमने multiply कर दिया 25 से 400 हो गया और यह जो है divisor यह है 5 गुना किसका remainder का 5 गुना मतलब इसका 5 गुना तो इसका पांस से अगर इसको divide करेंगे तो यह remainder आ जाएगा अब हमारे पास यह है यह है यह हमें निकालना है एक्चुल में question कहें बाजिया कहें यह बाजिया होता है मतलब dividend होता है तो 16 into 400 plus में 80 यह आ जाएगा हमारा answer इस तरह की variety में आपको यह चीजें समझ में आने ही ज़्यादा जूरी है multiplication हो गारा तो हो जाएगा question number 13 चलते है in a test one mark is awarded for is correct answer एक number दिया जाता है एक test में अगर आपने question को correct किया तो and one mark is deducted for is wrong answer एक number कट जाएगा अगर आपका answer है गलत है तो if a why answer all 20 items of the test कि सारे 20 items means 20 question थे 20 के 20 उसने कर दिये और उसको मिले 8 number number of question answered correct by him was कितने question है उसने correct किये इस तरह का एक exam पे भी कई बार question आता है कि उसके one by fourth number कटते है एक number कटते है आदा number कटते है इतने solve किये इतने number आए तो क्या होगा तो देखिए इस question में क्या है कि 20 question है और 8 number आए question इतने है और 8 है मारस आए और एक number ठीक पे correct करने पे एक number मिलता है और एक number कटता है wrong करने पे ये question है यह मैंने ऐसे लिख दिये इसका मतलब कि जो gap है वो 20 minus 8 कितना हुआ 12 12 हुआ क्या हम यह बोल सकते हैं कि 6 question उसने correct यह 6 question का number कटे और 6 अब 12 है यह यहां पर दोनोंगा difference तो इसको अगर 2 से divide करेंगे इसका मतला उसने 6 question है वो गलत किया correct कितने हुए 14 14 question अगर correct होते हैं 6 गलत होते हैं इसका हुआ नंबर वहां पर कट गए तो इसलिए 8 उसके total net marks आए समझने कोशिश कर सकते हैं इससे कि अगर उसने 14 question correct किये हैं तो गलत कितने हैं 20 minus 14 that is 6 और 6 number क्योंकि एक question का एक number कटता है तो इसका नंबर कट गए तो total net marks आगए 8 इस तरह question आपको logically थोड़ा इसा सोचकर आप निकाल सकते हैं answer आगया 14 आप इसको इस नजर से भी देख सकते हैं आप स्तरह question को option से भी देख सकते हैं जैसे कि अगर one the 16 correct होते है फिला option ले धिर इस किक रेक्ट होते हैं इसका मतलब 4 गलत होते हैं, तो 4 अगर गलत होते हैं, तो 20 में से ही, 20 में से पहले आप 16 गलत होते हैं, चार रों होते हैं, तो total marks आते हैं, उसके 12, क्योंकि इस में से 4 माइनस होते हैं, लेकिन marks तो total सिर्फ 8 हैं, तो ओविसली दूसरे option पे जाएंगे हम दूसरे option में देखेंगे कि 20 question थे 14 उसने correct किये 14 correct किये तो इसका 6 question कर लात हुए तो 14 में से 6 गए 8, 8 मारस ये correct answer है तो या तो option से निकाल सकते हैं या मैंने बता है logically ऐसे निकाल सकते हैं आपको x, y, z करने की इस तरह question में कोई ज़्यादा जरूरत नहीं होती है Of the three numbers, second is twice the first and it is also thrice the third If average of the three numbers is 44, that depends on the first number and the third number would be how much Question क्या है पढ़िए आप पोज किजी वीडियो उसको बाद इसको solve करने की कोशिश किजी हर तरह के हर question के बाद वीडियो पोज करके पहले आप अपने तरफ से निकालिए ये एक better strategy हो सकती है ताकि आपको साथ साथ है वो आ जाए सारे question of the three numbers, second is twice, अब ऐसे लिख सकते हैं A, B, C या first, second, third, ऐसे लिख सकते हैं second is twice the first, अगर ये एक है तो ये दो है and it is also it is also the thrice of the third मतला आप ऐसे लिख सकते हैं उसको one यहां पे तो ये तीन है या ये दो है यहां पे तो ये थे है और ये तीन, ऐसे कर सकते है कि A, B, C में second है ये second, वो twice the first है ये देखो, twice the first हो गया and it is also thrice the third, तीन गुना है, third का तो आप, जब आप इस तरह का question मिलें, आपको क्या करना है, आपको इस तरह की एक equation से बना लेनी है, पहले आप अगर एक लेते हैं यहां पे ये दो होगा लेकिन ये जब तीन था इसलिए हमने यहां पे दो नहीं लिया, क्योंकि ये तीन गुना होना चाहिए, तो ये तीन है, तो ये डेर्ड होगो ना चाहिए, क्योंकि ये दो गुना है, और ये एक होगा अब इसको फ्रेक्शन को हटाने के लिए हमने क्या किया, इसको दो से गुना किया, ये तीन हो गया, इसको दो से गुना किया, और इसको दो से गया, दो, छे, तीन, इस तरह से इसको हमने कनवर्ट कर दिया, अब देखते हैं क्या है, अब अगर आपने इतना बना लिया है, तो इस तरह question करना बहुत असान होगा बहुत असान होगा और practice से आप इस तरही चीज़ें बहुत असानी से बना सकते हैं if the average of the three is 44 difference of the first and the third number कितना होगा अब देखिए इसमें three is six two में इसको मैं दोबारा लिख देता हूँ यहां पे ताकि थोड़ा clear रहे three six or two इस ratio में है यह अगर यह 3x है 6x है 2x है इसका average six plus three nine plus two eleven eleven by three है वो average है if eleven by three is the average इसका अगर और वोस्त है 11 by three हम देखें तो पहले और तीसरी संख्याइब difference है पहले संख्याइब तीसरी संख्याइब डिफरेंस है वो एक है तो question बनागे है 11 by three if the difference if the average then difference is one और अगर यह 44 average है question है average of three number 44 तो उसका difference कितना होगा तो one divided by 11 by three into 44 answer कितना होगा 12 वारांसर है यह एक है important variety रूप में आप देखिए इसको इस तरह question आए और जब यह चीजा आए तो आप सिधा इस पर यहां पर आ जाएगी और इसको फिर solve कर सकते हैं हमने ज़्यादा x का use नहीं किया पूरे mathematics में हम x का minimum use करें क्योंकि x calculation को ज़्यादा complex करता है और जो mental और logical अप्रोच होती है उसको reduce करता है इसका मतला हम बहुत ज़्यादा formula use नहीं करेंगे पूरे math में हम क्या करेंगे logical approach है उसका इस्तेमाल ज्यादा करेंगे और जब आपका विवारी ग्यान अगर आप राइट हंग से will be अब हम देखने कोशिश करते हैं इसमें यह success you division का question है असान question होते हैं लेकिन अगर आप इसको समझे तब वरना आपको एक confusion वाले question लगेंगे तो question को पड़िये क्या है कि जब किशी संख्या को करमिशे 4 और 5 से भाग दिया जाता है तो successful करमिशे 1 और 4 प्राफ्ट होता है जब इस संख्या को 5 और 4 से भाग दिया जाए तो बताओ successful क्या प्राफ्ट हो इस तरह question में आपको सिधा ये बना लेना है और क्या करेंगे आपके की संख्या अगर मालों यहांपे हज़़ा में यहां पर why ले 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 प्राफ्ट हो ओगा यह संख्या पहले संख्या देखें क्या होगी यह number one divide successfully by four and five पहले इसको चार से divide करते हैं और तो remainder कितना बस्ता है यहांपर remainder बस्ता है एक इसका मनतरा अगर यह संख्या यहांपर पांस होती अगर अगली बात और बोल रही है इसको फिर अगली बात को पांस को यहाँासे उसको हम लोग है अगर मैं इसको 5 से डिवाइड करता हूँ 5 से डिवाइड करता हूँ तो remainder कितना बच रहा है? 4 इस case में remainder 4 बच रहा है इसका मतलब इसका मतलब अगर ये 9 है ये 9 है तो क्या होगा? कि 5 से जब हम डिवाइड करें आप इसको X लिख सकते थे कि Y था अगर इसको फिर हम 5 से डिवाइड करते हैं तो फिर ये remainder 4 और ये question 1 आप इसको रख सकते हैं 1 रख सकते हैं 2 रख सकते हैं अगर 2 रखें तो भी answer सेम ही आएगा क्योंकि उपर जब calculate करें उपर जाएंगे तो वो संख्या है वो उसका उसी रूप में आ जाएगी पहले इसको करके देखते हैं जिससे की समझ में आ जाए कि क्या था ये इसका मतलब 5 और 1 कितना हुआ 5 into 1 5 plus 4 9 यहाँ पर 9 था exactly इस वज़े से 9 को 5 से जब हमने भाग दिया तो एक और 4 है वो remainder रहा है इसका 4 remainder था ये correct बात है और वो संख्या क्या थी 4 और 9 9 और 4 को हम लोग multiply करते हैं क्योंकि ये quotient हो गया है तो कितना हुआ 36 और 1 remainder था इसका लो ये संख्या कितनी थी 37 ये 37 भी हो सकती थी अगर मैं यहाँ पर 2 लूँ जैसे कि इस case में मैं 2 ले लेता हूँ समझाने के लिए अगर यहाँ पर y है और यहाँ पर x ले रखा है और यहाँ पर मैं 2 लेता हूँ तो कितना हुआ 5 इंटू 2 10 और 1 ये था 11 फिर 11 इंटू 4 44 और यहाँ पर है यहाँ पर 4 था यहाँ पर 4 था दूसरे रखेंडर तो 5 इंटू 2 10 प्लेस 4 14 यहाँ पर 14 रखिए 14 इंटू 4 56 और यहाँ पर रखेंडर था 1 तो यह 57 ओर रहा है तो ऐसे कर गए 37 भी लेक सकते हैं 57 भी लेक सकते हैं आपने किस मौल्टीबल पॉर्मेट में यह रखा है लेकिन यहाँ पर जब हम इसको 4 से ड्वाइड करते हैं तो और उसके बाद फिर 5 से करते हैं तो रिमेंटर है वह 1 और 4 आ रहा है इसके से में 1 और 4 आ रहा है तो 37 या 57 लेते हैं एक बात होगी अब देखिए कि when it is successively divided by five and four अगर इस संख्षा को या इसको दुनों किसी को मान ले सकते हैं तो आणसर आएगा हम पांस और चार से पांस और चार से तो रिमेंडर कितना आएगा इसमें दो और फिर चार से करते हैं कितना आएगा तीन तो रिमेंडर कितना है दो और तीन करमेश रिमेंडर आएगा दो और तीन आणसर है c 37 को 5 से किया 5 into 7 35 इसकी हमेशा गुना होती है यह add होता है 37 और फिर हमने किया साथ को चार से भाग एक कोशन्ट और थ्री रिमेंडर अगर आप इसको भी करेंगे तो सेम आएगा 57 को अगर हम फाई से करेंगे तो कितना है यहाँ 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 पे और रिमेंडर कितना हुआ टू और इसको फिर हम चार से करेंगे कितना हुआ चार तुम्हें आठ तीन रिमेंटर तो दो और तीन इसमें भी दो और तीन इस तरह के कोश्टिन जब प्रेक्टिस करेंगे इस को अगर आप नहीं समझ लिया दोबारा एक दो बार इसी कोश्टिन को आप दोबार कीजिए परजेक्ट 400 जो वराइटी है उसकी ब्सवरा ये कर लेंगे तो सिद्धा आप ऐसा करेंगे फिर आप यहां पे रखेंगे यहमें चार से ड्वाइल करना है यह 5 से करना है तो उमीद करता हूं कि इस question को समझे में आ रहा होगा और एक दो बार करेंगे तो 100% आपकी दिमाग में बैठ जा रहे हैं Question चलते है 16 की तरफ The digit in unit place of the product 81, 82, 83, 89 वह इसका जर आपस में गुणा करते हैं तो कितना हुगा Unit digits related multiplication की question है वो इस number system में important question माने जाते हैं आते हैं exam में और यह बहुत असान question होते हैं इसका मतलब समझे कि इकाई का अंक अगर इन सब की गुना हो तो इकाई का अंक क्या होगा अब देखिए 81 से लेकर 89 तक है वीडियो पोज किजिए और करने कोशिश किजिए आप आएंगे यहां पर कि यहां पर कहिंगे 85 जरूर है 84 85 जरूर है और हमेशा जब 85 हो मतलब यह फाइव हो और टू की multiplication हो फांच के साथ में दोगी हो तो और विसली यह 0 रहेगा और एक बार जब किसी ऐसे शीरीज में 0 बन गया तो वो यूनिट डिजिट हमेशा 0 होगा हमेशा 0 तो इसको जनका अंसर ए अगर यह इतना ही होता तो कितना होता है सेवन इंटू टू फो अपोर्टिं चार रखिए चार इंटू वन चार इसका अंसर उता फिर चार तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं यूनिट डिजिट आपको सिर्फ एक एक सर लेना है और बाकी लेफ्ट वाड़े छोट जेना है किस से डिवाइड होगा जो जोड है पहले साथ संख्याओं का पूर्णत्य की संख्या से भाग हो जाएगा यह आपको बताना है जैसे कि मैंने पहले वीडियो में आपको बताया था फिर्स्ट वीडियो में जब concept समझा रहे थे कि sum of first number होते हैं फिर्स नेसूर नमबर उसको आप calculate करने के लिए n into n plus 1 या इसको प्रेक्ट मेरे लिए जिए और divide by 2 होता है आप एक चीज़ जरू कर सकते हैं कि आप पहले कोई छोटी संख्या मान सकते हैं जैसे 1234 और इनका सम करके देख लिए कि कितना आ रहे हैं जैसे इस केस में देखें 4 प्लस 37 प्लस 29 प्लस 110 तो आप इसको इस formula इसमें बनाएंगे देखो इसका 10 आया हम इसको इस formula में convert करने कोशिए कोशिए करें n n plus 1 divided by 2 n कितना था 1 2 3 4 4 into 5 divided by 2 इसका भी answer 10 आया तो अगर यह formula याद नहीं तो भी tension learning जूरूत नहीं है आप खुदी बना लीजिए formula यह 8 आपको आनी चाहिए तो जैसे कि हमने यावे खुदी formula बना दिया अगर पता नहीं था तो इसका मतलब कि 60 तक भी आप एक कर सकते हैं मैंने दो तिन चोटी हमेशा चोटी संख्या का example लेकर formula डवलोप कीजिए फिर आप देखिए कि 60 में अगर करना हो तो क्या करेंगी 60 एन ये 60 हुआ एन प्लेस बन मतलब 61 डिवाइड बाइड टू इसका मतलब पहले 60 संख्याओं का जो जोड है वो आएगा 18 30 आपको यह याद करने इतनी जरूद भी नहीं है क्योंकि question पूछा गया कि बताओ यह ज 61 से जरूर डिवाइड होगा तो आमसरी 61 क्यों क्योंकि यहाँ पे 30 वाइड 60 वाइड टू इन्टू 60 था 60 वाइड टू इन्टू 61 था अब 61 जरूर है यह संख्या 61 से जरूर डिवाइड होगी क्योंकि इसमें factor है 61 इसलिए इसका answer D तो जब भी ऐसा question आये आप ऐसे कर सकत है question number 18 के तरफ चलते है digit in the unit place of the product इस product में digit है वो क्या होगा unit digit जैसे question क्या होगी और उसका left ये right वाला है वो क्या होगा अब जाने कोशिश करते हैं जैसे कि four है जब इस तरह question हो तो आपको पहले यह लेना वैस इसको जरूद नहीं होती क्योंकि हम यूनिडिजिटी करना है इस case में भी आप यह ले सकते हैं और इस case में भी एक ले सकते हैं तो एक का power चे एक हो कितना ही हो हमेशा एक होगा तो यहां तो stimulator बन हो गया इसकी जवाव मैंने सिधा लिख दिया वन होँगा अब आप देखिये पाई फावर one वे पांस तो क्या है पहे ठीजिस जी और पन तो क्या है पांस पच्शिस ओन तो ओन यहां रखिए हमेशा आप ऐसे करके देख सकते हैं छी मैंने बता जा उर अब यहां पर देख लिजी देखिए यहां पर भी करके देख लिजी जब एक दोबार आप करके देखेंगे तो आपके देखेंगे बैठ जाएगा और उसके बाद mental calculation काफी होगी जैसे 4 पावर 1, 4 पावर 2, 4 पावर 3, 4, 4, 4, 5 4, 16, 64, 25, 6 अब आप देखेंगे इसका unit is 4 कि हर 2 के बाद 2 के बाद यह रिपीट हो रहा है यह रिपीट हो रहे है दो के बाद में बतर पांच वाँ आप वैसे भी देखेंगे कि हर एक से लिक नाइन तक में हमेशा चार के बाद तो रिपीट होता ही होता है लेकिन जैसे हमने देखा एक के केस में हमें हर बार ही वन आ रहा है पांच के केस में हर बार वन आ रहा है चार के केस में दो के बाद भी वन आ रहा है तो आप इसका मतलब चार के बाद तो आई रहे है अगर आपको वैसी आज नहीं रहे तो सबको चार से डिवाइड कर सकते हैं सिदा चार से देख लीजिए वरना आप इस case में ऐसे भी कर सकते हैं जैसे दो के बाद repeat हो रहा है तो आप इसको 2 से divide कर दीजिए जब आप 2 से divide कर देंगे करेंगे इसका मतलब क्या है जो remainder बच्चे का वो 1 है तो 4 की power 1 कितना होगा 4 4 की power 1 4 4 into 4 into 5 into 1 कितना हुआ unit digit 20 में unit digit was 0 answer is a हमने क्या किया और आपको क्या करना इस तरह question में कि आपको एक अक्सरी रखना है और उसकी power देखनी है और आप चाहिए तो 4 से कर सकते हैं या आप इस नजरीए से देख सकते हैं क्यों 4 एक universe ले और बाकी जिसे 1 है आपने देखा हर में अप लिकाब रहें अब 4 से कर देख दो भी वो ही आएगा क्योंकि 4 से तो एक रिमेंडर होंगा ब्रेंटो 1, 4 से करां तो च्रूंप रिमेंडर होगा इसको चाहित नहीं कि दूप टेस्ट है लोग री मिंट्र इसको छार से क्रेंगे तो इसका हुन टूटल टूटि का यूए चीडिक्र उन्स को टोहरी मिंटवाइंड घूर है कि आप बोट टॉन्टि का यूए इसको पकूर phone in अच्छी तरह से आ गया होगा अब चलते हैं question number 19 की तरफ इस तरह question भी आते हैं number system में remainder theorem selected 7 की power 19 plus 2 is divided by 6 the remainder is remainder कितना होगा यह हमें बताना है देखो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 7 की power 19 को 7 into 7 into 7 19 बार और divided by 6 जवाब करेंगे इसको कि 6 से तो देखिए आप इसको 7 को divide करेंगे 6 से तो एक remainder होगा इसको भी अगर करेंगे 7 से तो एक remainder होगा तो यह एक remainder में चलता जाए एक remainder साथ को छैसे किया साथ को छैसे किया इसको ऐसे साथ कुछ ऐसे किया ऐसे द्खेंगे तो एक रिमेंड होगा या एक 23 हो जाएगा या एक प्लस इसको आप इसको ये उसको एसे भी सब्यूज देख सकते हैं लेकिन ये इसलिए इंपोरेंट रण ये क्यों एक को multiply किजिए जो remainder आए जैसे 3 हुआ फिर इस case में 4 इस case में 5 ऐसे करके आप हैं आप दुबारा कर दीजिए फिर आपका इन सबकी आप गुना कर सकते हैं क्योंकि आप आसान है गुना करना और उसके बाद 5 से डिवाइड किजिए फिर remainder कितना तब आप देख सकते हैं एक तो यह तरीका है और इस case में कितना है 1 remainder 1 प्लस 2 थ्री तो answer 3 होना चाहिए दूसरे के दूसरा तरीका भी देख लिखते हैं क्या है जो दूसरा मेतल आप उसको भी इसी रूप में भी देख सकते हैं जैसे कि मैं 7 की पावर 19 को ऐसे लिख सकता हूं 6 प्लस 1 यह 7 हुआ 7 पावर 19 अब देखिए जब हम यह कर रहे थे अगर मैं एक प्लस बी को एसे डिवाइड हूं क्यों हो एसे डिवाइड को 6 प्लस 176 से डिवाइड करना है इसका मतलब यह इसे डिवाइड करना है सिसग्स, यहाँ पे और प्लस vm इसका मतलब इसको हो जाया चाहिए और इसकेस में इसक्वैर में साट थेवा थो तो नहीं हो रहा तो आपो राइट साइड वाला डिजित होता है वो डिवाइड नहीं होता है एसे इसमें क्या है कि six plus one seven यह तो divide हो रहा है और यह नहीं हो रहा है इसका concept है कि हम सिधा six six प्लस सम्हाब कर गए उधक को six से ऐसे काट सकते हैं, वो कहां से आया उसको हम लोग यहां से कर सकते हैं कि यह divided हो रहा है बस यहो राइड और हूँ भाला वह ुद्ध राइट राय बना वी भाला वह वह व् depicted दो भाला है आप इसको इस नजर से भी देख सकते हैं जैसे मैंने आपको समझाया है आप इसको इस नजर से भी देख सकते हैं ऐसे करके आप इसको एक नजर और भी देख सकते हैं कि आगर मालो 7 है तो 7 x 6 कितना हुआ एक रिमेंडर फिर देखिए 7 x 7 कितना हुआ 49 आप इसको अलग लग टुकड़ों में करके भी आप रिमेंडर ऐसे निकाल सकते हैं तो तीन चार तरीक के टेक्निक बताजी मैंने कि आपको इस तरह की कोश्चन को किस नजरिये से देखना साहिए तो आप इसको अब इन सारी चीज़ों होने के बाद में आप सीधा देख सकत ऐसे कर सकते हैं जैजमें आपको यह बताया 6-7 मतलब यहां पर 7-1 करके और 19 पावर 2 ऐसे करके हम निकाल सकते हैं हम और भी कुश्चन करेंगे वराइटी में अगले भाग में कि इसी रिमेंडर थोर्म से लिएटिट दो तिन टाइग और इसी वराइटी में हम लोग है इन अब चलते हैं एक कुश्चन पर और यह कुश्चन कई बार है असान सा लेकिन स्टुटेंट इसको छोड़ देते हैं आम तोर पर क्योंकि ठोर्टिकली कोई ज्यादा समझाना है इसमें नहीं होता लेकिन अगर आपने एक दो वराइटी इस तरह कर लिया है तो यह आते हैं तो आप कैसे करेंगे यह वराइटी आतियत कैसे करेंगे देखिए 0.3939393939 इसका मतलब क्या हुआ यह repeating digit है हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 0.39 आपने 3rd class 4th class में इस तरह से देखे होंगे वह concept है 3rd class 4th class वाले हम दोबारा rewind कर लेते हैं फिर हम क्या करते हैं इसमें 39 divided by इसकी जगापे हम 99 कर देते हैं यह formula आप बोल सकते हैं या technique बोल सकते हैं 99 कर सकते हैं और इसको अब जगो 39 divided by 99 answer होना से ही है यहाँ पर 39 divided by 99 नहीं किस रूप में answer answer तीन से यह divide हो जाएगा दुनों तीन से चला जाएगा तो 13 by 33 13 by 33 यह answer है बी अगर आप 13 को 33 से भाग देंगे तो आपका ultimately यह आएगा कि भी जाएगा नहीं कट यह से जलता रहेगा इसका मतलब यह हुगा आप करके भी देख लेना चाहिए 13 यह 99 लिखे जाता है था कि यह जायन है कभी अगर अब इससे लेट एक दो टाइप ऐसे आ जाते हैं कोश्चन वह आप थोड़ा समझी इसको अगर ऐसे आए 2.461 और इसका मतलब क्या हुआ इसको क्लिफाइ कैसे करें हम देखो 2.5 का मतलब क्या होता है दो और फ्लेस पॉइंट 5 मतलब धाई हो गया है ऐसे ही 2 को हमने मैंने ऐसे कर लिया और उपर के लिया 4614 माइनस अब जितने के ऊपर यह बार है उसको छोड़ दो अब देसमला और डैसिमल और बार के बीच में जितने अक्सर है कितना अक्सर है जितना जो अमाउट है वो लिया जाता है कितना है 4, minus 4 कर दीजी, divided by, जितने digit के उपर बार है, कितने के उपर बार है, तीन के उपर, तीन, 9 लिखने आपको, और decimal और बार के बीच में जितने digit है, उतनी आप 0 लगा दीजी, तो यह formula होता है, तो क्या हुआ, 2, दो सही, आप इंदी में बोलना चाहिए, 2, 6, 0, 8, divided by 9, 9, 9, 0, यह इसका answer होगा, अब इसको simplify करना चाहिए, फर्दर कर सकते हैं, लेकिन आपको बता दिया, एक दो example, आप मैं, और ले लेता हूँ, इसको दवारा समझाने के लिए, जिससे कि यह पूरा function है, बार वाला, और, उसको कैसे लेना है, जैसे मैं लेता हूँ, यह 0.723, और 75, ऐसे करें, hypothetical situation लेते हैं, इसको हम कैसे solve करेंगे, 723, 75, minus, बार, और decimal के बीच में, जितने थे, हमने उसको minus कर दिया, 723, divide by, बार कितने के उपर था, दो, एक तर के उपर, 99 लिग दिया, और कितने हैं, दसमला, और बार के बीच में, कितने हैं, 30, three digits है, 30, इसलिए लिए लि लिखना है, और इसको divide by 99,000, फिर आपको simplify करना हो, तो ऐसे ये वाले question है, ये बहुत important है, आपको ये दियाद रखना है, इसकी sub variety है, हम आगले part में भी करेंगे, जिससे आपको सम्झ में और जादा आ जाए, कि इसका multiply करना हो, या sum करना हो, या minus करना हो, तो कैसे करते हैं, उमीद करता हूँ, इस presentation में, जो हमने variety की है, number system selected, ये आपको समझ में आई होगी, आप जब इनको बार बार करेंगे, आपका एक level ऐसा आएगा, आपको tips पर ये हो जाएगे, और यही agenda होगा, कि अगर नौकरी लगनी है, जोब लगनी है, तो वो आपके tips में होनी चाहिए, और आप सारे की सारे questionnaire solve कर पाएंगे, इन से ये variety को करने के बात में, thank you very much for watching this presentation, all the best.